लड़का बोला, मैं 18 साल का हूँ और तुम? लड़की बोली, मैं भी 18 साल की हूँ। लड़का बोला, तो फिर चलना, शर्माना क्या? लड़की बोली, कहाँ? लड़का बोला, वोट देने। सोच बदलो, देश बदलेगा। सर बोले, बच्चों, हॉस्पिटल में ऑपरेशन से पहले मरीज को बेहोश क्यों करते हैं बताओ? स्टूडेंट बोले, अगर बेहोश नहीं किया और मरीज ऑपरेशन करना सीख गया तो डॉक्टर को कौन पूछेगा, इसलिए। जिधर भी जाओ किस्से हैं बीबी के, कोई लाकर रो रहा है तो कोई लाने के लिए रो रहा है। गोलू नहा रहा था। नहाते वक्त पड़ोस की लड़की ने देख लिया। बात कोर्ट तक पहुंच गई। जज साहब बोले, क्या हुआ? गोलू बोला, जज साहब, इस लड़की ने मुझे नहाते हुए देख लिया। जज साहब बोले, तो तुम क्या चाहते हो? गोलू बोला, बदला। जज साहब बेहोश। सोचा था तड़पाएंगे हम उन्हें, किसी और का नाम लेकर जलाएंगे उन्हें। फिर सोचा उन्हें तड़पा के दर्द मुझको ही होगा, तो फिर भला किस तरह सताएं हम उन्हें। लड़का लड़की आपस में प्यार कर रहे थे। तभी लड़का बोला, चलो डियर, हम शादी कर लेते हैं। लड़की बोली, मजदूर हो, मजदूरी करो, मालिक बनने की कोशिश मत करो। पति बाल कटवाकर घर लौटा और पत्नी से बोला, देखो डार्लिंग, मैं तुमसे दस साल छोटा लगता हूँ या नहीं? हाजिर जवाबी पत्नी बोली, मुंडन करवा लेते, ऐसे लगता अभी अभी पैदा हुए हो। आने वाली कड़ाके की ठंड को देखते हुए केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, नहाए हुए व्यक्ति को छूने वाला भी नहाया हुआ माना जाएगा।